मैं चाहती हूँ कि हम शुरुआत करें यूहन्ना बीस उनतीस से, और मेरे आज रात के संदेश का शीर्षक है परमेश्वर पर विश्वास कीजिए जब आपको समझ ना आए। आखिर मेरे जीवन में ये सब क्या हो रहा है? ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा क्यों नहीं हुआ है? वह कब होगा जो मैं चाहता हूं? क्यों परमेश्वर क्यों? कब परमेश्वर कब? <laughs> ये किसी जाने पहचाने के जैसा लग रहा है। दरअसल हम तृप्ति और संतोष पर एक श्रृंखला कर रहे हैं और कुछ उपाय ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं जो वो तृप्त और संतोष प्राप्त करने में हमारी मदद करेंगे। और उन चीज़ों में से एक जो मेरे अनुसार होनी ज़रूरी है यदि हमें कभी सचमुच संतुष्ट और तृप्त होना है, वो यह है कि हमें ऐसी अवस्था में पहुंचना है चाहे हमारे लिए ज़रूरी न हो मानसिक रूप से हर वो बात समझना जो हो रही हो। हमें नहीं जानते हुए भी संतुष्ट रहना है। हमें परमेश्वर के साथ अपनी चाल में उस अवस्था में पहुंचना है जहाँ चाहे वो न्याय संगत न लगे या सही न महसूस हो, तब भी हमें परमेश्वर पर इतना विश्वास और उनसे इतना प्रेम हो कि हम जानते हो कि चाहे हमारे जीवन में जो भी हो रहा है सब फिर भी उनके नियंत्रण में है, और ये कि यदि हम उन पर विश्वास करते रहेंगे वो उसके द्वारा हमारा अच्छा ही करेंगे। यूहन्ना बीस में यीशु थोमा के साथ निपट रहे थे। यीशु ने उससे कहा, क्योंकि तूने अब मुझे देखा है थोमा, क्या तुम्हें अब विश्वास है? यकीन और भरोसा है? धन्य और प्रसन्न और ईर्ष्या के लायक है वो जिन्होंने बिना देखे मुझ पर विश्वास और भरोसा किया और मेरे समर्थन बने रहे। धन्य है जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया। धन्य है जिन्होंने विश्वास किया और समझते नहीं हैं। जानते हो, इतने वर्षों की अपनी सेवकाई में मैंने बहुत सी गवाहियां सुनी और ऐसे लोगों के बारे में किताब पढ़ी है जिन्हें यीशु का अलौकिक अनुभव हुआ है कि यीशु उनके कमरे में आए थे और उनके बिस्तर पर बैठकर उनसे बातें की थी, और ये कि उन्होंने स्वर्गदूतों का भी अनुभव किया है। और मैंने कभी ऐसा कुछ नहीं देखा और मुझे उनसे ईर्ष्या होती है। मैं कहती, परमेश्वर <laughs> हेलो, <laughs> मैं सचमुच आपके प्रति पूर्णता समर्पित हूं। <laughs> फिर भी यदि अन्य लोग वो सब देख सकते हैं तो मैं क्यों नहीं देख सकती? क्योंकि ये बिल्कुल सत्य है कि इतने आपके विश्वास में कई गुना बढ़ोतरी होती है। मेरा मतलब, जरा सोचिए, यदि यीशु आकर आपके बिस्तर के किनारे पर बैठते हैं, आपसे पैंतालीस मिनटों तक बातचीत करते हैं, वो अगले कुछ साल गुजारने में आपकी मदद करेगा। आमीन।
मेरे विचार से कई बार जब हम ऐसी कहानियां सुनते हैं तो सोचते हैं ऐसे लोग सचमुच बहुत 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 विश्वास करते होंगे, पर मैं ऐसा सोचती हूँ कि वो लोग जो कभी कुछ नहीं देखते और कभी भी कोशिश करते रहते हैं, बार बार आग्रह और निवेदन करते हैं, जिनका विश्वास बहुत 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 महान होता है। इसलिए मैं जब भी परमेश्वर से ये सवाल पूछती हूँ, वो मुझे केवल यही कहते हैं कि धन्य है जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया। चलिए हम पर थोड़े विस्तार से ऐसे बात करते हैं कि आपको शायद कभी उपलब्धि नहीं मिली है और आप अभी भी विश्वास कर रहे हैं, फिर आप सचमुच सचमुच धन्य हैं। आमीन। शायद आपके जीवन में ऐसा कुछ हुआ है जो आपको समझ नहीं आ रहा है और आपको वो बिल्कुल अविश्वसनीय नहीं लग रहा। आप लाख कोशिश करके अपने दिमाग में वो गुथली सुलझा नहीं पाते होते, पर फिर भी आपको उन पर विश्वास है, तो शायद आप अधिक धन्य हैं उनसे जिन्हें कभी ऐसी समस्याएं नहीं हुई और वो विश्वास करते हैं। ये कहना एक बात होती है और आप पर विश्वास करते हैं वो दूसरी होती है। जब आपके विश्वास की कड़ी परीक्षा होती है और आप उसमें से बाहर निकलते हैं परमेश्वर पर विश्वास करते हुए। मैं ये मानती हूँ कि कई तरीकों से परमेश्वर एक रहस्य है। हम परमेश्वर को समझना चाहते हैं, पर उनके तरीकों को जानना हमारे बस में नहीं है। अय्यूब के अनुसार असल में यदि हम उन्हें समझ पाते तो क्या उन्होंने सचमुच हमारा परमेश्वर रहना था? यदि हम वो सब जानते जो वो जानते हैं, क्या हम फिर भी उन्हें परमेश्वर बुलाते? क्या ऐसा करने पर हम उनके स्तर पर नहीं आ जाते? और ऐसा नहीं होने वाला है, इसलिए उनके तरीके हमारे से ऊंचे हैं, उनके विचार हमारे विचारों से ऊंचे हैं। वो सचमुच ये सुनना नहीं चाहते क्यों परमेश्वर क्यों, वो केवल ये सुनना चाहते हैं हमें तुम पर विश्वास है, पूरा विश्वास है। अब हम ऐसे बहुत से वचनों के समूह को देखेंगे जो मुझे विश्वास है हमें याद दिलाएंगे उस परमेश्वर की आश्चर्यजनक महिमा और महानता जिसकी हम सेवा करते हैं। संदेश के आखिर में हम कुछ ऐसे वचन भी पढ़ने वाले हैं जो हमें ये बताएंगे कि पर स्वर्ग कैसा है। मेरे विचार से कई बार हम पर्याप्त समय नहीं निकालते वो वचन पढ़ने के लिए ताकि हमारा विश्वास मजबूत बने परमेश्वर की महानता के बारे में। बहुत प्रशंसनीय है ये करना कि कैसे वो हमारे मित्र हैं, हमारे साथ प्रतिदिन के जीवन में रहते हैं और हम अपनी उपस्थिति में उन्हें रखते हैं, पर हमें बहुत सावधान रहना है कि हम पर अंतरंगा की भावना हावी ना हो जाए, जहां परमेश्वर केवल हमारे मित्र और सखा बनकर रह जाए और हम भूल जाएं कि उनके अलावा वो विस्मयकारी और शक्तिशाली और सर्वशक्तिमान है। और हमें परमेश्वर का श्रद्धामय भय होना चाहिए और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ऐसा कुछ नहीं जो वो नहीं कर सकते और ऐसा कुछ नहीं जो वो नहीं जानते और ऐसा कोई स्थान नहीं जहां वो नहीं होते हैं।
और ये कि हम उनसे कुछ भी नहीं छुपा सकते। वो हमारे सोचने से पहले हमारे विचार जानते हैं, हमारे बोलने से पहले जानते हैं, हमें एक दिन मिलने से पहले वो हमारे सभी दिनों को जानते हैं। वो ये भी सोचती और आशा करती हूँ कि शायद, शायद ऐसा हो, शायद ऐसा हो कि यहाँ आप में से कोई एक है जो वैसा है जैसी मैं थी, जो ये सोचते हैं कि हमें सब कुछ जानने का अधिकार है और ये कि आप अपना आधा समय सब समझने की कोशिश में गुजारते हैं। मैं आशा करती हूँ कि आज यहाँ कुछ ऐसे लोग होंगे जिन्हें परमेश्वर का अधिक ज्ञान प्राप्त होगा। मेरे विचार से हमारे लिए बहुत अच्छा होगा उस मकाम पर पहुंचना जहां हम ये समझेंगे कि परमेश्वर से मांग करना ये सब कुछ समस्याएं बड़ी मूर्खता होती हैं। Joyce Meyer Ministries के अध्यक्ष होने के कारण मुझे ये नहीं महसूस होता कि मुझे सभी कुछ जानना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि मैं आवश्यकता होने पर सही तरीके से समझाती नहीं हूँ, पर कई बार ऐसा होता है कि लोग कुछ बातों में हस्तक्षेप करना चाहते हैं तो मैं उनसे कहती हूँ आवश्यकता नहीं है। आप में से कितने कई बार अपने बच्चों से कहते हैं अपना काम करो। ध्यान दीजिए, हम सभी उस स्तर पर पहुंचने वाले हैं जहां हमें थोड़ा संतोष होगा। हम भविष्य के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं। उसके लिए किस प्रकार के विश्वास की आवश्यकता होगी? परमेश्वर आपको आपके जीवन के हर दिन की रूपरेखा नहीं देंगे जिसमें आपके लिए सब लिखा होगा ताकि आपको कोई हैरानी न हो। ओ नहीं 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 नहीं, आपको भी और सभी तरह विश्वास द्वारा चलना होगा। <laughs> विश्वास के वो कदम उठाते समय यह आशा करनी होगी कि आपने सचमुच परमेश्वर से सुना है ताकि आप अपने जीवन की सबसे बदतर मुश्किल में न फंस जाएं। अय्यूब नौ, हम जब भी अय्यूब कहते हैं सभी लोग हमेशा कराहते हैं, पर हम फिर भी वहां जाने वाले हैं। वो भजनों से ठीक पहले, मेरे विचार से अय्यूब के बाद हमें कुछ भजनों की आवश्यकता है। आप जानते हैं अय्यूब एक व्यक्ति था जो जहां तक मैं समझती हूं एक उचित शिकायत कर सकता था। अय्यूब नौ वचन पांच से आरंभ करते हुए, वो परमेश्वर तो पर्वतों को अचानक हटा देता है और उन्हें पता भी नहीं लगता। वो क्रोध में आकर उन्हें उलट-पुलट कर देता है। वो पृथ्वी को हिला कर उन्हें स्थान से अलग करता है और उसके खंभे कांपने लगते हैं। अब इनकी ओर सचमुच ध्यान देने की कोशिश कीजिए ताकि आप समझ सके कि परमेश्वर कितने विस्मयकारी हैं। <laughs> उनकी आज्ञा बिना सूर्य उदय होता नहीं है और वो तारों पर मोहर लगाते हैं। इसके बारे में सोचिए, तारे वहीं होते हैं पर जब उजियाला होता है तो वो हमें दिखाई नहीं देते। परमेश्वर सूर्य को उदय होने की आज्ञा देते हैं तब वो उदय होता है। वो उसे डूबने की आज्ञा देते हैं तो वो डूब जाता है। वो पवन को बुलाते हैं, वो आती है, वो चली भी जाती है।
ये ज़रूरी है कि हमें गहरी समझ हो कि हम कितने विस्मयकारी परमेश्वर की सेवा करते हैं। आमीन। हमें बहुत सावधान रहना है कि हम परमेश्वर को बहुत छोटा न बना दें। वचन आठ, वो आकाश मंडल को अकेला ही फैलाता है और समुद्र की ऊंची ऊंची लहरों पर चलता है। वो सप्तर्षि, मृगशिरा और कचपचिया तारों का समूह और दक्षिण को नक्षत्रों का बनाने वाला है। अब ध्यान दीजिए वचन दस, वो तो ऐसे बड़े काम करता है जिनकी था नहीं लगती और इतना आश्चर्य कर्म करता है जो गिने नहीं जा सकते। हमारे जीवनों में हमेशा ऐसी बातें होंगी जिनका हमारे पास कोई जवाब नहीं होगा। मैं आपको निजी अनुभव के और परमेश्वर के वचन के आधार पर कह सकती हूँ कि यदि आपको हर बात का कारण जानना ज़रूरी है और आप अपना सारा जीवन सब समझने की कोशिश में गुजारने वाले हैं तो आपको कभी तृप्ति और संतोष नहीं होगा। आप कभी परमेश्वर के आराम में प्रवेश नहीं कर पाएंगे, क्योंकि विश्वास के लिए ज़रूरी होता है कि हमारे जीवन में हमेशा कुछ अनसुलझे सवाल बने रहें। कितने के साथ ऐसी बातें हुई हैं जो सचमुच अनुचित लगती हैं? आपने सचमुच ऐसा नहीं सोचा था कि आप उसके हकदार हैं जो आपको मिला है। यदि आप सच को जानना चाहते हैं तो आप सोचते हैं ये बिल्कुल सही नहीं है। आप में से कितने कई बार सोचते हैं कि दुष्टों को क्यों आशीष मिलती है और धर्मी कष्ट सहते हैं। क्या आप क्रोधित नहीं होते जब आप परमेश्वर की जी जान से सेवा करते हैं और आपके दफ्तर में किसी बुरे व्यक्ति को वो तरक्की मिलती है जिसके लिए आप प्रार्थना कर रहे थे? तब आप कहते, परमेश्वर मुझे समझ नहीं आ रहा, बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। मेरी बात याद रखिए, आप में से ये समझने की आशा नहीं होती, आप से केवल ये कहने की आशा होती है, पर मैं क्या कहूं, मुझे प्रसन्न होने के लिए उसकी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप मेरा आनंद हैं। और मैं नहीं चाहता, मैं बिल्कुल नहीं चाहता, एक मिनट ध्यान दीजिए, मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि मैं शैतान को थोड़ा भी प्रसन्न होने दूं, ये समझने की कोशिश में अपना दिन बर्बाद करके। क्या आपने मुझे सुना? जब आप कुछ समझने की कोशिश में अपना दिन बर्बाद करते हैं तो केवल आपका शत्रु प्रसन्न होता है। परमेश्वर ये सुनना चाहते हैं, मैं जानता हूं आपको मुझसे प्रेम है, मुझे आप पर विश्वास है, मेरा समय आपके हाथों में है और मैं जानता हूं सभी बातें मिलकर उनका भला करती हैं जो आपसे प्रेम करते हैं और आपके उद्देश्य के अनुसार बुलावा पाते हैं। पूरी बाइबल में भी लोग कारण जानना चाहते थे और इजरायली तो सबसे बदतर थे। मैं आपको याद दिलाना चाहती हूं कि उन्होंने उसमें चालीस वर्ष लगाए, जो बाइबल के अनुसार ग्यारह दिन का सफर था। मैं अफसोस से कह रही हूं कि बहुत बार हम भी वही करते हैं। हम परमेश्वर के बढ़ने की कोशिश में बहुत अधिक समय लगाते हैं। मेरे विचार से हमारी भी ढेर सारी वैसी समस्याएं जैसी उनमें से कुछ की थी।
हमें सीखना है कि परमेश्वर पर कैसे विश्वास करना है और ये कि हमें हर बात का जवाब जानना ज़रूरी नहीं है। ये परमेश्वर के साथ हमारी चाल में रुकावट बन सकता है। हमारी प्रगति में बाधा आती है जब हम सब समझने की कोशिश में इतना समय लगाते हैं कि हम संभ्रांति में दिन बर्बाद करते हैं। यदि आज मैंने यहाँ आकर कहा होता आप में से कितने हाल ही में बहुत उलझन अनुभव कर रहे हैं उसके बारे में जो आपके जीवन में चल रहा है, आप में से कितनों ने अपने हाथ ऊपर किए होते? माता जी को, ठीक है। <laughs> ये समय की बर्बादी है, क्योंकि ज्यादातर जब आप सोचते हैं कि आपने कुछ समय लिखा है, दरअसल आपने उसे समझा नहीं होता। आपने केवल कुछ ऐसा ढूंढा होता है जो आपके दिमाग को भाता है। <laughs> और हमें ढेर सारी मानसिक समझदारी की आवश्यकता नहीं है, हमें पहचानने की आवश्यकता है। मैं नहीं समझती कि कोई समस्या होती है यदि हम परमेश्वर से पूछते हैं क्यों, एक बार या दो बार, पर जब हम उलझन में पड़ जाते हैं तब हम सीमा से बाहर हो जाते हैं और हमें आवश्यकता होती है पीछे हटने की, क्योंकि परमेश्वर संभ्रांतियां उत्पन्न करने वाले परमेश्वर नहीं हैं। और इजरायली जंगल में भटकते रहे चालीस वर्षों तक, एक ही पहाड़ के आसपास घूमते रहे, दिन का एक सफर करने की कोशिश में। यदि आप जाकर पढ़ेंगे बाइबल की उन पुस्तकों को जिनमें उनकी यात्रा का विवरण है, ये अविश्वसनीय है कि कितनी शिकायतें करते थे, फुसफुसाते थे, बदमिजाज थे और कारण जानना चाहते थे। आप हमें मिस्र से क्यों निकाल आए ताकि हम यहाँ पर मर जाएं? यहाँ पानी क्यों नहीं है? यहाँ केवल ये मन्ना क्यों है? हमें मांस क्यों नहीं मिल सकता? मूसा, तुम्हें हमें यहाँ क्यों लाना था? फिर मूसा ने परमेश्वर से कहा, आपने मुझे क्यों चुना? <laughs> वो सब लोग कारण जानना चाहते थे और परमेश्वर उन्हें वो बता नहीं रहे थे, क्योंकि वो लोग गलत सवाल पूछ रहे थे। परमेश्वर केवल ये सुनना चाहते थे, इस सफर के लिए मुझे शक्ति दो प्रभु, ताकि मैं आपकी इच्छा सही तरीके से पूरी करूं। बद बदमिजाजी से शिकायत करते हुए, शंका करते हुए नहीं, आप में से दोष ढूंढते हुए नहीं, उन जवाबों की मांग करते हुए नहीं जो मैं नहीं जानता। मुझे आप पर विश्वास है। मैं चाहूंगी कि आज आप में से बहुत से अपने सवालों की अदला बदली करें, थोड़े विश्वास के साथ। याद कीजिए Yesu ने क्या कहा था थोमा को, धन्य है वो जिन्होंने बिना देखे मुझ पर विश्वास किया और उन्हें अभी भी वो जवाब नहीं मिला जिसकी उन्हें तलाश है। धन्य है वो जिन्होंने विश्वास किया और अभी भी वो नहीं समझते हैं। मेरी एक बात याद रखिए, बहुत से लोग, ध्यान से सुनिए जो मैं कहने वाली हूँ, बहुत से लोग मन से परमेश्वर की सेवा करने की कोशिश करते हैं। हमें दिल से उनकी सेवा करनी चाहिए। हमारे मन का परमेश्वर के वचन के अनुसार नवीनीकरण होना जरूरी है। पर यदि आपके मन में ये सारे सवाल हैं तो आप मन से परमेश्वर की सेवा नहीं कर रहे होते। आप परमेश्वर को समझने की कोशिश करके उनकी सेवा नहीं करते, आप उनकी सेवा करते हैं अपने दिल में विश्वास करके और अपने मन पर नियंत्रण करके। जब वह ऐसी स्थिति में आता है जहां पर परमेश्वर के वचन के साथ सहमत नहीं होता। आइए देखते हैं दानियल चार पैंतीस। पृथ्वी पर सब रहने वाले उसके सामने तुच्छ गिने जाते हैं और वो स्वर्ग की सेना और पृथ्वी के रहने वालों के बीच अपनी ही इच्छा के अनुसार काम करता है और कोई उसको रोक कर उससे नहीं कह सकता है, तूने ये क्या किया है? आपने इस सप्ताह परमेश्वर से कितनी बार ऐसा कहा है? परमेश्वर, आप ये क्या कर रहे हैं? मुझे समझ नहीं आ रहा। आप क्या कर रहे हैं? हमें कई बार परमेश्वर से कोई दर्शन या सपना प्राप्त होता है, हमें महसूस होता है कि वो हमसे कुछ करवाना चाहते हैं और हम विश्वास में कदम बढ़ाते हैं और हमें अपने पर बहुत गर्व होता है क्योंकि हमने निर्भयता का कदम उठाया होता है, पर अचानक कुछ भी वैसे काम नहीं करता जैसे होना चाहिए। क्यों परमेश्वर, क्यों? आप क्या कर रहे हैं? मुझे समझ नहीं आ रहा। मैंने सोचा था, मैंने सोचा था, मैंने सोचा था। मैं एक राय दूं, सोचना बंद कीजिए, जाकर ये देखिए कि आपके दिल में क्या है। ओ हाँ, हाँ, मुझे विश्वास है परमेश्वर ने उसे करने को कहा था, पर समझने की कोशिश मत कीजिए। मुझे वो प्यारा है जो बाइबल में अब्राम के बारे में लिखा है। परमेश्वर ने उसे कहा, अपने परिवार को छोड़ो और वहां जा जहां मैं चाहता हूं, अपना घर और सब छोड़ दे और मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊंगा, मैं तेरा नाम बड़ा करूंगा, मैं तुझे आशीष दूंगा और तुझे एक आशीष बनाऊंगा। बाइबल में लिखा है कि वो चल दिया और उसने ये नहीं सोचा कि क्यों। उसने चलना आरंभ कर दिया और कहा, परमेश्वर मेरा मार्गदर्शन करेंगे। कितने सोचते हैं कि शायद ठीक कहती हूं कि हम अपने दिमाग में बहुत समय लगाते हैं, सोचने में बहुत समय लगाते हैं, सब समझने की कोशिश करते रहते हैं। हमें ये विश्वास करना चाहिए कि सब परमेश्वर के नियंत्रण में है। जानते हो, परमेश्वर ने गिडियन से कहा, हे महाबली और महान पुरुष, परमेश्वर तुम्हारे साथ हैं। <laughs> इस पर गिडियन ने यह कहा, यदि परमेश्वर हमारे साथ है फिर ऐसा क्यों हो रहा है? इस समय आपकी परिस्थितियों में शायद ऐसा लग रहा होगा कि परमेश्वर आपके साथ नहीं है, पर वो है क्योंकि वो पहले ही कह चुके हैं कि वो आपको कभी नहीं छोड़ेंगे, ना ही त्यागेंगे। वो इस वक्त स्थान पर आप सभी के साथ हैं। वो आपको यहां लाए हैं, वो आपको घर ले जाएंगे। आपकी गैर हाजिरी में वो आपके परिवार की देखभाल कर रहे हैं। सब परमेश्वर के नियंत्रण में है। अब आप जानते हैं कि जिन लोगों को हर चीज पर नियंत्रण करना अच्छा लगता है उन्हें यह संदेश अच्छा नहीं लगेगा। जो लोग बहुत सोच विचार करते हैं और हर बात को समझने की कोशिश करते हैं और अपनी किताब में योजना बनाते हैं, उन्हें आज का संदेश अच्छा नहीं लगेगा। मुझे आज का संदेश अच्छा नहीं लगा, पर मैं आज इसी संदेश का प्रचार करूंगी क्योंकि मैं जानती हूं कि मैं केवल एक तरीके से संतुष्ट रहूंगी, वो ये है कि मैं परमेश्वर को परमेश्वर रहने दूंगी और उनसे ये मांग करनी बंद करूंगी कि वो मुझे वो बताए जो वो मुझे बताना जरूरी नहीं समझते, क्योंकि सच ये है कि उन्हें मेरा कुछ लेना देना नहीं है।
अच्छे लोगों के साथ बुरी बातें क्यों होती हैं और बुरे लोगों के साथ अच्छा क्यों होता है? ये मुझे सबसे अधिक परेशान करता है। कि आपको ये क्रोधित नहीं करता? बच्चे क्यों कष्ट सहन करते हैं? चार बच्चों की जवान मां को क्यों लाइलाज कैंसर हो जाता है? बच्चों का शोषण क्यों होता है? मेरे पिता क्यों पंद्रह वर्षों तक मेरा यौन शोषण करते रहे, चाहे उनमें से आठ वर्ष मैंने उनसे बचाने की प्रार्थना की क्योंकि मैं मसीह को नौ वर्ष की उम्र से अपना मुक्तिदाता स्वीकार कर रही थी। उन्होंने क्यों मेरी प्रार्थना कभी नहीं सुनी? या शायद सुनी थी पर उन्होंने उसका भिन्न तरीके से जवाब दिया था जैसे कि मुझे आशा थी। मुझे अब समझ आती है कि चाहे परमेश्वर ने मुझे उस परिस्थिति से बाहर नहीं निकाला, पर उन्होंने मुझे शक्ति दी और उन्होंने मेरे अंदर एक काबिलियत का निर्माण किया जिससे अब वो सारी दुनिया में लोगों की मदद करते हैं। हमें परमेश्वर पर बहुत अधिक विश्वास करना चाहिए और ये सोचने की जगह पर कि जब हम उन्हें अपनी योजना दे कि उन्हें हमारे जीवनों में क्या करना चाहिए, उसके बाद हमें अपना बाकी का जीवन उलझन में नहीं गुजारना चाहिए क्योंकि उन्होंने वो उस तरीके से नहीं दिया। कई वर्षों तक मुझ में कड़वाहट और क्रोध था क्योंकि मैं समझती नहीं थी, मुझे समझ नहीं आता था। अंत में मैंने सोचा बस बहुत हुआ, मैं अपने जीवन का एक और दिन इसे समझने में गुजारूंगी नहीं। मैं ऐसा करने वाली हूँ और मैं नहीं चाहती कि आप संदेश का यह हिस्सा भूल जाएं। मैं वो करने वाली हूँ जो बाइबल में लिखा है। मैं भलाई से बुराई पर विजयी होंगी। मैं परमेश्वर को ये बुरी चीज लेने दूंगी और इससे कुछ अच्छा करने दूंगी। उसके बाद मैं अपना बाकी का जीवन गुजारूंगी शैतान के आगे अपनी जीत का डंका बजाते हुए। शैतान को अपना जीवन बर्बाद ना करने दे क्योंकि आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है जो अन्याय और अनुचित लगता है कि आपको समझ में नहीं आता। यदि आपको वैसे ही मिला जैसे किसी और को मिलता है, फिर परमेश्वर उसे लेंगे जो आपके पास है और उसे कुछ प्रशंसनीय बनाएंगे। क्या होता है जब कोई किशोर आत्महत्या करता है और किसी को भनक भी नहीं लगती कि उसे कोई समस्या थी? इसका क्या कारण है कि एक पादरी के बेटे की उसकी मंच के नीचे बिजली के झटके से मौत हो जाती है जब वो बिजली का कुछ काम कर रहा होता है? उसके बाद उस पादरी को उसी मंच पर प्रचार करना होता है सप्ताह दर सप्ताह। फिर भी परमेश्वर पर विश्वास करना और लोगों को बताना पड़ता है कि परमेश्वर भले हैं। लगता है परमेश्वर कई बार हमसे कुछ अधिक की आशा करते हैं, लगता है ना? क्या होता है जब कोई औरत, और मैं आपको वास्तविक कहानी बता रही हूं जो मैं जानती हूं, क्या होता है जब किसी औरत की पीठ चमत्कारिक ढंग से अच्छी होती है पर फिर भी उसे रोज सिर दर्द की समस्या होती है? <laughs> हेलो, क्या आप मुझे पूर्णता चंगा नहीं कर सकते जब मेरी कमर ठीक की? <laughs> क्यों परमेश्वर, क्यों? उसे समझने में इतना समय मत लगाइए जो नहीं हुआ है कि आप वो न देख सके जो हुआ है। चलिए मैं इसे फिर से कहती हूँ, उसे समझने की कोशिश में इतना समय मत लगाइए जो नहीं हुआ कि आप वो सब महान काम भूल जाए जो परमेश्वर ने किए हैं। याद रखिए, परमेश्वर भले हैं। क्या मैं आपसे कह सकती हूँ कि आपको या तो परमेश्वर पर विश्वास करना सीखना होगा या तो आप खुद को पागल बना लें। मैं चाहती हूँ कि आप आज चुनाव कर लें कि क्या होगा, क्योंकि मेरे विचार से आप में से कईयों के लिए ये उन चीज़ों को भुलाने का समय है जो आप नहीं समझते। आपको परमेश्वर और अपने बीच की दूरी को मिटाना होगा जो उस सर्वोत्तम संबंध के आड़े आ रही है। आपको परमेश्वर पर पूर्ण विश्वास करना और ये मानना है कि चाहे आप वो सब बातें नहीं समझते जो आपके साथ हुई हैं, पर ये किसी भी तरह से परमेश्वर के स्वभाव में बदलाव नहीं लाता कि परमेश्वर अच्छे हैं, वो न्याय के परमेश्वर हैं, वो धर्मी परमेश्वर हैं, पवित्र परमेश्वर हैं और वो आपसे इतना अधिक प्रेम करते हैं कि आप कभी जान नहीं सकते। चाहे आपका अब तक कैसा भी अनुभव हुआ हो, परमेश्वर की आपके जीवन के लिए एक भली योजना है और आप अपने जीवन में उस योजना का अनुभव लेने वाले हैं। पुरानी बातों को भुला दीजिए। <laughs> अब ये कहिए, परमेश्वर मैं अनंत की सोचूंगा, ये बातें अहमियत नहीं रखती। मेरा मतलब है क्या होता है सत्तर या अस्सी या यदि आप नब्बे या सौ वर्षों तक भी जिएंगे, वो अनंत की तुलना में क्या होते हैं? वो कुछ भी नहीं होते हैं। मैं अब जो नहीं समझती मैं उसे तब समझूंगी जब मैं उस परिस्थिति में होंगी। हमारे पास अनंत समय होगा वो अब समझने के लिए जो हम समझते नहीं हैं। यहां मैंने फैसला किया है, मैंने एक फैसला किया है और मैं चाहती हूं कि आप मेरे साथ फैसला करें। मैंने एक फैसला किया है कि मैं उसका आनंद लूंगी जो मुझे दिलवाने के लिए Yesu मरे, क्योंकि मैं मानती हूं कि ये दुखद है कि Yesu ने वो सहन किया जो उन्होंने हमारी स्वतंत्रता खरीदने के लिए किया था, और उसके बाद हम हर दिन गुजारें दुखी, अतृप्त और परेशान, उलझे हुए, और हम अंदर बुरे हाल में हों। मैं अपने जीवन का आनंद लेने वाली हूँ। मैं संतुष्ट और तृप्त रहने वाले जीवन का आनंद लेने वाली हूँ। यदि इसका अर्थ यह है कि ऐसी कुछ बातें होंगी जो मुझे समझ नहीं आएंगी, तो क्या? हमें शायद थोड़ी अधिक विनम्रता की आवश्यकता है और हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि परमेश्वर को हमारे सवालों के जवाब देने चाहिए, वरना हम उनसे क्रोधित हो जाएंगे। <laughs> परमेश्वर को हमें सफाई देने की आवश्यकता नहीं है। बाइबल में हमें बार बार नीति वचन में सिखाया है कि हमें ज्ञान को खोजना है, उसका पीछा करना है, समझदारी को खोजना है। पर फिर मुझे ये समझ आया कि परमेश्वर ये नहीं चाहते कि हम उन बातों का ज्ञान खोजें जो हमारे साथ नहीं हुई थी और वो सब समझे जो दुनिया में हो रहा है। वो चाहते हैं कि हम परमेश्वर के ज्ञान को खोजें, वो चाहते हैं कि हम उन्हें जानने की कोशिश करें और परमेश्वर के चरित्र को समझें और उनके उद्धार करने वाले नामों का मतलब जाने। मेरी एक बात याद रखिए, जब आप सचमुच परमेश्वर को जानने लगते हैं, चाहे आपके जीवन में जो भी हो, वो आपको बिल्कुल परेशान नहीं करता, क्योंकि आप जानते हैं कि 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 परमेश्वर अच्छे हैं और वो आपकी तरफ हमेशा रहते हैं। मेरे विचार से हमें परमेश्वर को अधिक गहराई से जानने की आवश्यकता है। हम सभी के जीवनों में ऐसी बातें हो रही होती हैं जिन्हें हम समझते नहीं हैं, और हम सभी की प्रवृत्ति होती है हर बात का कारण जानने की। उन बातों में से एक जो हम परमेश्वर से सबसे अधिक कहते हैं यह है क्यों परमेश्वर क्यों, या कब परमेश्वर कब। पर उन बातों में से एक जो मुझे अपने जीवन में सीखनी पड़ी, और मेरे विचार से वो ऐसी बात है जो आपको भी सीखनी पड़ेगी यदि आप शांति चाहते हैं, वो यह है कि परमेश्वर पर विश्वास करते रहें जीवन भर। आप शायद हर बात का जवाब न जानते हो, पर परमेश्वर का ध्यान आप उससे जानते हैं जो जानता है। ये महत्वपूर्ण है कि हम परमेश्वर के वचन पर विश्वास करें। हमें महसूस होने से पहले हम परमेश्वर के वादों द्वारा जीना आरंभ करेंगे।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें J M M India dot O R G पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।